हेलो गाइस, स्वागत है आपका अरबी To Hindi चैनल पर। और आज की इस वीडियो से आप सीखने वाले हैं अभी शब्द का इस्तेमाल अरबी लैंग्वेज में कैसे किया जाता है। साथ ही डेली लाइफ में यूज़ होने वाले 36 से ज़्यादा ऐसे अरबी सेंटेंस आप सीखने वाले हैं जिनका यूज़ आप अभी शब्द के साथ कर सकते हैं। सो वीडियो के साथ आखिर तक बने रहिए, बहुत कुछ इस वीडियो से आप नया सीखने वाले हैं। अभी काम कर रहा हूँ, अभी सो रहा हूँ, अभी खाना खा रहा हूँ, इस तरीके के वाक्यों के लिए आप ये वाला सेंटेंस इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं अभी खाना खा रहा हूँ। अल्हिन अना आकिल, अल्हिन अना आकिल, अल्हिन अना आकिल, या आप बोल सकते हैं आकुल अल्हिन, आकिल अल्हिन। अना लगाना ज़रूरी नहीं है। यहाँ पर आप खाने की जगह अपना काम लगा सकते हैं। अल्हिन अना शगल, अभी मैं काम कर रहा हूँ, अभी मैं सो रहा हूँ। अल्हिन अना नोम, इस तरीके से वाक्य बना सकते हैं आप। अभी खाना खा रहा हूँ। आकिल अल्हिन, आकिल अल्हिन। अभी ऑफिस से बाहर निकलो। Get out now in the office. इतला बर्रा अल्हिन फ़ी मकतब, इतला बर्रा अल्हिन फ़ी मकतब। इतला का मतलब होता है निकलना, बर्रा या बाहर ऐसे इस्तेमाल किया जाता है जैसे हिंदी में हम इस्तेमाल करते हैं बाहर निकलो। अल्हिन अभी, फ़ी में के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ऑफिस में के लिए, से के लिए इस्तेमाल करते हैं। मकतब ऑफिस, इतला बर्रा अल्हिन फ़ी मकतब, अभी ऑफिस से बाहर निकलो। इतला बर्रा अल्हिन फ़ी मकतब। ज़्यादातर लोग गुस्से में इस्तेमाल करते हैं ये वाला वाक्य। आप सॉफ्टवेयर में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑफिस हटाइए यहाँ पर, यहाँ पर लगा दीजिए आप अभी रूम से बाहर निकलो, अभी घर से बाहर निकलो, अभी गाड़ी से बाहर निकलो। आपको खाली यहाँ से मकतब शब्द हटाना है, यहाँ पर लगा दीजिए आप रूम। इतला बर्रा अल्हिन फ़ी गुरफा, इतला बर्रा अल्हिन फ़ी गुरफा। आप यहाँ पर गाड़ी लगा दीजिए, अभी गाड़ी से बाहर निकलो। Get out now in the car. इतला बर्रा अल्हिन फ़ी सैयारा, इतला बर्रा अल्हिन फ़ी सैयारा। अरबी ज़्यादा गिरा नहीं है दोस्तों, अगर आप थोड़ा सा टाइम देंगे और थोड़ा सा ध्यान लगाएंगे तो अरबी लैंग्वेज बहुत आसान लैंग्वेज है। बस थोड़ी सी प्रैक्टिस की ज़रूरत है और अरबी के माहौल की थोड़ी ज़रूरत है, जो कि आपको सोशल मीडिया में मिल ही जाएगा। अभी बाहर निकलो, इतला बर्रा अल्हिन, गेट आउट नाउ। इसके आगे आप कुछ भी लगा सकते हैं। गेट आउट नाउ, इतला बर्रा अल्हिन, इतला बर्रा अल्हिन, अभी बाहर निकलो।
आपके सेंटेंस में कोई फ़र्क नहीं आने वाला है, अरबी में आप शब्दों को आगे पीछे कर सकते हैं। ये वाक़या काफ़ी यूज़फुल हो सकता है आपके लिए अगर ध्यान से समझे तो। अभी करो, अभी काम करो, अभी आराम करो, अभी छुट्टी करो, इस तरीके के वाक्य बना सकते हैं इस सेंटेंस का इस्तेमाल करके। अभी करो, सव्वी अलहीन, सव्वी अलहीन, क्या करो, अभी काम करो, सव्वी अलहीन शगल, सव्वी अलहीन शगल। अभी छुट्टी करो, अभी आराम करो, अभी रूम साफ़ करो, अभी फर्श साफ़ करो, अभी सीलिंग साफ़ करो। इस तरीके से बहुत सारे वाक्य बना सकते हैं। आपको बस दो तीन शब्दों का ज्ञान होना ज़रूरी है। सव्वी का मतलब होता है करना, अभी का मतलब होता है अलहिन। सव्वी अलहीन अभी करो, सव्वी अलहीन नज़ीफ़ अभी साफ़ करो, सव्वी अलहीन नज़ीफ़ अभी साफ़ करो, अभी रूम साफ़ करो, सव्वी अलहीन नज़ीफ़ गुरफा अभी गाड़ी साफ़ करो, सव्वी अलहीन नज़ीफ़ सैयारा। तो इस तरीके से आप वाक्य बना सकते हैं। ये सेंटेंस भी ऐसा है जिसको आप मल्टी वे में यूज़ कर सकते हैं। पासपोर्ट अभी बाहर निकालो, take out the passport now. तल्ला बरहा अलहीन जवाज़, तल्ला बर्रा अलहीन जवाज़। यहाँ पर भी आप जवाज़ को हटा के कुछ भी लगा सकते हैं। एक दो एग्जांपल और बताता हूँ मैं आपको। बैग अभी बाहर निकाला, आप एयरपोर्ट पे हैं, चेक इन हो रही है आपकी, तो वो बोल सकता है तल्ला बर्रा अलहीन जनता या संता या हकीबा। बैग को कई तरीक़ों से बोला जाता है। या वो कह सकता है कि टिकट अभी बाहर निकालो। या इस वाक्य को आप उस जगह भी यूज़ कर सकते हैं जैसे आपने गाड़ी पार्किंग की है तो गलत पार्किंग कर दी है, तो सामने वाला आपसे बोल सकता है अभी बाहर निकालो गाड़ी को, तल्ला बर्रा अलहिन सैयारा, तल्ला बर्रा अलहिन सैयारा, तल्ला बर्रा अलहिन सैयारा। तो इस वाक्य को आप काफ़ी जगह यूज़ कर सकते हैं। अभी बाहर निकालो, तल्ला बर्रा अलहीन, तल्ला बर्रा अलहीन, टेक आउट नाउ. नाउ के आगे आप कोई भी वर्ड लगा देंगे तो आपका सेंटेंस चेंज हो जाएगा। तल्ला बर्रा अलहीन, तल्ला बर्रा अलहीन, अभी बाहर निकालो, कुछ भी लगा सकते हैं यहाँ पर आप।
अभी चालू करो। शगल अलहिन, शगल अलहिन। अभी चालू करो, शगल अलहिन। यहाँ पर आप कुछ भी लगा सकते हैं। एग्जाम्पल, मिसाल के तौर पे, अभी मशीन चालू करो, शगल अलहिन मकीन, शगल अलहिन मकीन। ये भी पहले वाले शब्द की तरह है। अलहिन के आखिर में आप लगा सकते हैं मकीन, मकीन इसमें मशीन। यहाँ पर आप गाड़ी लगा सकते हैं या पंखा लगा सकते हैं, एसी लगा सकते हैं, कुछ भी लगा सकते हैं यहाँ पर। अभी चालू करो, शगल अलहीन, शगल अलहीन। शगल का मतलब होता है चालू करना, चलाना। शगल काफ़ी जगह यूज़ किया जाता है। एक दो एग्जांपल बताता हूँ मैं आपको, बेहतर समझ पाएंगे। अभी कार चालू करो, शगल अलहिन सैयारा, शगल अलहिन सैयारा, जिसको हम बोलते हैं start, start car, start is now car. शगल अलहिन सैयारा, अभी कार चालू करो। और आप इसको बोल सकते हैं अभी एसी चालू करो, यहाँ पर भी लगा सकते हैं। या आप कह सकते हैं अभी पंखा चालू करो। इन दो शब्दों को पकड़ना है आपको खाली। शगल अलहीन, शगल अलहीन। इसके आखिर में आप कोई भी शब्द लगाएंगे तो आपका सेंटेंस बन जाएगा। जैसा कि मैंने आपको बताया है, शक्ल का इस्तेमाल काफ़ी जगह किया जाता है, काम के लिए भी शक्ल का इस्तेमाल करते हैं। एक दो एग्जाम्पल और समझिए। अभी घर में काम चल रहा है, शगल अलहिन फ़ी बेत, शगल अलहिन फ़ी बेत। Work is going on at home now. अभी घर में काम चल रहा है, शगल अलहिन फ़ी बेत। यहाँ से भी आपको बेत को हटाना है। हो सकता है आपकी कंपनी में काम चल रहा है, हो सकता है आपके ऑफिस में काम चल रहा है, हो सकता है आपके रूम में काम चल रहा है, तो आप बोल सकते हैं। या हो सकता है आपकी गाड़ी में काम चल रहा है। कभी कभी मैकेनिक के पास जाते हैं ना, और कोई आपसे पूछता है कहाँ हो, तो आप कह सकते हैं अभी गाड़ी में काम चल रहा है, शगल अलहिन फ़ी सैयारा, शगल अलहिन फ़ी सैयारा, अभी गाड़ी में काम चल रहा है, आप मैकेनिक के पास हैं। अगर एसी में काम चल रहा है तब भी आप ये शब्द इस्तेमाल कर सकते हैं, शगल अलहिन फ़ी मुकैया। कंपनी में काम चल रहा है तब भी आप यही शब्द इस्तेमाल करेंगे, शगल अलहिन फ़ी शगल शब्द इस्तेमाल करना है। उसके बाद आपका सेंटेंस यही रहेगा, शगल अलहिन फ़ी कंपनी शरीका। रूम पे काम चल रहा है, शगल अलहिन फ़ी गुरफा, मोबाइल पे काम चल रहा है। जैसे भी चाहें इस वाक्य का इस्तेमाल आप काफ़ी जगह कर सकते हैं।
अब क्यों डर रहे हो? लेश अंता खौफ अलहिन, लेश अंता खौफ अलहिन। Why are you afraid now? लेश अंता खौफ अलहिन। जैसे कि मैंने आपको शायद पहले बता चुका हूँ, लेश की जगह यहाँ पर आप शुनू लगा सकते हैं, जो हम it's totally wrong now start. लेश अंता खौफ अलहिन, लेश अंता खौफ अलहिन, अब क्यों डर रहे हो? किसी को आप बोलते हैं ना, कोई डर रहा है या घबरा रहा है, उसको बोलते हैं आप तुम क्यों डर रहे हो अब, तो आप ये वाला वाक्य इस्तेमाल कर सकते हैं, लेश अंता खौफ अलहिन, अब क्या डर है। लेश अंता खौफ अलहिन, अब क्यों डर रहे हो या क्या डर है, क्या मसला है, क्या परेशानी है, इस तरीके के वाक्यों के लिए आप ये वाला इस्तेमाल कर सकते हैं, लेश अंता खौफ अलहिन, अब क्यों डर रहे हो। वाक्य ये भी काफ़ी यूज़फुल हो सकता है, I will show you now, मैं अभी आपको दिखाता हूँ। अव्वरिक अलहीन, अव्वरिक अलहीन, मैं अभी आपको दिखाता हूँ। इसको आप दो तीन जगह यूज़ कर सकते हैं, निगेटिव वे में यूज़ कर सकते हैं या आप इसको पॉजिटिव वे में यूज़ कर सकते हैं, या सॉफ्ट कॉर्नर में या हार्ड में यूज़ कर सकते हैं आपको। जैसे आप किसी को बोल सकते हैं कि मैं अभी आपको अपना रूम दिखाता हूँ, मैं अभी आपको डॉक्यूमेंट्स दिखाता हूँ, I will show you, या मैं अभी आपको अपना लाइसेंस दिखाता हूँ। अव्वरिक अलहीन, अव्वरिक अलहीन, अलहीन के आगे लगा सकते हैं आप पासपोर्ट, अलहीन के आगे आप लगा सकते हैं टिकट, जो चीज़ आप दिखाना चाहते हैं आप यहाँ पर लगा सकते हैं। और दूसरा, आप किसी से गर्मा गर्मी हो गई है तो वहाँ पर भी आप गुस्से में बोल सकते हैं I will show you now. English में शब्द इस्तेमाल किया जाता है, वही शब्द है ये अरबी में, अव्वरिक अलहीन, मैं अभी तुम्हें दिखाता हूँ। तो इस वाक्य को भी आप काफ़ी जगह यूज़ कर सकते हैं। अव्वरिक का मतलब होता है मैं आपको दिखाता हूँ, अलहीन अभी, अव्वरिक अलहीन मैं अभी आपको दिखाता हूँ। शो मी नाउ मोबाइल, अरबी है इसकी, वर्रीनी अलहिन जवाल, वर्रीनी अलहिन जवाल, मुझे अभी मोबाइल दिखाओ। मोबाइल को हटा के यहाँ पर आप कोई भी चीज़ लगा सकते हैं, मुझे अभी पासपोर्ट दिखाओ, मुझे अभी टिकट दिखाओ, मुझे अभी बैग दिखाओ। मोबाइल की जगह आप जो चीज़ यहाँ पर लगाएंगे आपका सेंटेंस चेंज हो जाएगा। वर्रीनी अलहिन जवाल, वर्रीनी अलहिन जवाल, शो मी नाउ मोबाइल।
Show me now, show me now वर्रीनी अल्हिन, वर्रीनी शो मी, अल्हिन नाउ, अभी मुझे दिखाओ। अरबी है इसकी वर्रीनी अल्हिन, वर्रीनी अल्हिन। अल्हिन के बाद आप कुछ भी लगाएंगे तो आपका सेंटेंस कंप्लीट हो जाएगा। मुझे अभी रूम दिखाओ, मुझे अभी घर दिखाओ, इस तरीके से आप वाक्य बना सकते हैं। अभी नहीं, नोट नाउ। नहीं को अरबी में काफ़ी तरीक़ों से इस्तेमाल किया जाता है। मैं तीनों शब्द आपको बता देता हूँ वाक्यों के ज़रिए। माफ़ी अलहिन, माफ़ी अलहिन, माफ़ी इस्तेमाल करते हैं नहीं के लिए, माफ़ी अलहिन। मुश अलहिन, मुश अलहिन, मुश भी शब्द इस्तेमाल किया जाता है नहीं के लिए। मो अलहिन, मो अलहिन, मो शब्द भी इस्तेमाल किया जाता है। और भी बहुत कुछ हैं जो नहीं के लिए इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन वो ज़्यादातर आपको डॉक्यूमेंट्स में, पेपर में लिखा हुआ दिखेगा। अभी नहीं, माफ़ी अलहिन, मुश अलहिन, मो अलहिन, अभी नहीं। जैसे आपको किसी ने कोई काम कहा है या कोई कहीं जा रहा है तो आप उसको बोल सकते हैं अभी नहीं जाओ, माफ़ी अलहिन रो या माफ़ी अलहिन शगल। मुझे अभी तस्वीर भेजो। अरसिल अलहिन सूरा, अरसिल अलहिन सूरा, नाउ सेंड मी पिक्चर। यहाँ पर भी आप सूरा को हटा के कुछ और डॉक्यूमेंट्स का नाम लगा सकते हैं। यहाँ पर मुझे पासपोर्ट भेजो, मुझे डॉक्यूमेंट भेजो, मुझे अभी भेजो। अरसिल का मतलब होता है सेंड करना, भेजो। अलहिन का मतलब जानते हैं आप, सूरा का मतलब होता है picture. Send me now, send me now, अरसिल अलहिन, अरसिल अलहिन, अरसिल अलहिन। गुल्ली अलहीन वेन मुदीर, गुल्ली अलहीन वेन मुदीर। गुल का मतलब होता है बोलना, गुल्ली मुझे बोलो। गुल्ली अलहीन वेन मुदीर, tell me now where is the manager. मुझे अभी बताओ मैनेजर कहाँ है, मुझे अभी बताओ मैनेजर कहाँ है। यहाँ पर भी आप मुदीर को हटा के कुछ भी लगा सकते हैं, मतलब किसी और शख्स का नाम लगा सकते हैं। मुझे अभी बताओ ड्राइवर कहाँ है, मुझे अभी बताओ तब्बाक कहाँ है, किसी का भी नाम लगा सकते हैं आप। गुल्ली अलहीन वेन मुदीर, मुझे अभी बताओ मैनेजर कहाँ है।
मुझे अभी बताओ, मुझे अभी बताओ। टेल मी नाउ अरबी है इसकी गुल्ली अलहीन, गुल्ली अलहीन, गुल्ली अलहीन। इसे अब शुरू करो। स्टार्ट इज़ नाउ. शगल अलहिन, शगल अलहिन। इसके आगे आप लगा सकते हैं गाड़ी को अभी स्टार्ट करो, जिसमें बोलते हैं ना गाड़ी को भी शुरू करो। शगल अलहिन सैयारा, शगल अलहिन सैयारा। यहाँ पर भी आप गाड़ी को हटा के कुछ भी लगा सकते हैं। पंखे को भी शुरू करो, एसी को भी शुरू करो। तो ये वाला वाक्य भी काफ़ी यूज़फुल रहेगा आपके लिए। शगल अलहिन, अभी शुरू करो। क्या शुरू करो आप आगे लगा सकते हैं अलहिन के बराबर में। स्टार्ट इज़ नाउ, शगल अलहिन, शगल अलहिन। अभी मार्केट जाओ। रो अलहिन सूख, रो अलहिन सूख। अभी मार्केट जाओ, रो अलहिन सूख, या आप कह सकते हैं आप रो सूख अलहिन, रो सूख अलहिन। जैसे मैंने पहले बताया था आपको, अरबी के शब्द आगे पीछे कर सकते हैं, आपका सेंटेंस वही रहेगा। जब सामने वाले साहब बोलेंगे रो सूख अलहिन या सूख रो अलहिन, इसका मतलब यही होता है कि अभी मार्केट जाओ, go to the market now, go to the market now. Market को हटा के यहाँ पर आप लगा सकते हैं अभी स्कूल जाओ, अभी कंपनी जाओ, अभी रूम पर जाओ, अभी घर पे जाओ। रो सूख अलहिन, रो सूख अलहिन, रो सूख अलहिन, रो सूख अलहिन। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था, इस वीडियो में जो ज़्यादातर वाक्य बताए गए हैं, ज़्यादातर ऐसे वाक्य हैं जिन वाक्यों का इस्तेमाल करके आप सैकड़ों बोलने वाले अरबी के वाक्य बना सकते हैं। अभी जाओ, रो अलहिन, रो अलहिन, रो अलहिन। गो नाउ, रो अलहिन, रो अलहिन। कॉल मी नाउ, काफ़ी यूज़फुल सेंटेंस हो सकता है ये, ध्यान से सुनिए। कॉल मी नाउ, मुझे अभी फ़ोन करो। कल्लमनी अलहिन, कल्लमनी अलहिन। ये व्हाट्सअप के ज़रिए भी आप मैसेज भेज सकते हैं किसी को कि मुझे अभी फ़ोन करो। कल्लमनी अलहिन, कल्लमनी अलहिन। कल्लमनी की जगह आप लगा सकते हैं असवी, असवी अलहिन। असवी का मतलब भी होता है कॉल करना। असवी कल्लमनी, कल्लमनी अलहिन, मुझे अभी फ़ोन करो।
Can I do now, मैं अभी करूं? असवी अलहीन, असवी अलहीन। यहाँ से हो सकता है आप बोल सकते हैं क्या मैं अभी काम करूं? असवी अलहीन शुगल, असवी अलहीन शुगल, या मैं अभी जाऊं? असवी अलहीन रो, असवी अलहीन रो, असवी अलहीन रो, या मैं अभी बोलूं? असवी अलहीन गुल, असवी अलहीन गुल। तो इस तरीके के वाक्य बना सकते हैं और ये काम के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं अभी करूं, असवी अलहीन, असवी अलहीन। मैं अभी व्यस्त हूँ, I am busy now. अना मशगूल अलहीन, अना मशगूल अलहीन। मशगूल बोलते हैं या मसरूफ़ बोलते हैं, इसको भी दो तीन तरीक़ों से इस्तेमाल किया जाता है। मसरूफ़ हम वैसे इस्तेमाल करते हैं जैसे हम उर्दू और हिंदी में करते हैं। अना मसरूफ़ अलहिन या अना मशगूल अलहिन। मशगूल बोलेंगे तो अरब लोग ज़्यादा समझते हैं मशगूल शब्द। अना मशगूल अलहिन, मैं अभी बिज़ी हूँ। I am busy now. अना मशगूल अलहिन, अना मशगूल अलहिन। मा अकदर अलहिन, मा अकदर अलहिन, मैं अभी नहीं कर सकता या मैं नहीं कर सकता। I can't, I can't now. मा अकदर अलहिन, मा अकदर अलहिन। जैसे आपसे किसी ने कोई काम कहा है और आप सामने वाले को बोल रहे हैं कि मैं अभी नहीं कर सकता, तो आप ये वाला शब्द इस्तेमाल कर सकते हैं, मा अकदर अलहिन, मैं नहीं कर सकता या मैं नहीं कर सकता। मा अकदर अलहिन। अलहिन का मतलब जानते ही हैं आप, माँ का मतलब यहाँ पर नहीं के लिए यूज़ में लिया गया है। अकदर होता है करना। माँ अकदर अलहिन, मैं नहीं कर सकता। माँ अकदर अलहिन, माँ अकदर अलहिन, किसी को आपको बोलना है कि मैं नहीं कर सकता, माँ अकदर अलहिन, मैं अभी नहीं कर सकता। What are you doing now, अभी आप क्या कर रहे हो? आपसे कोई पूछता है ना आप क्या कर रहे हो, what are you doing now. शुनु सवी अलहिन, शुनु सवी अलहिन, शुनु सवी अलहिन, अभी आप क्या कर रहे हो? ये कह सकते हैं आप एश सवी अलहिन, एश सवी अलहिन। आप चाहें तो अंता भी लगा सकते हैं, एश सवी अलहिन, शुन सवी अलहिन, ये बोलेंगे तो आपका सेंटेंस कंप्लीट हो जाएगा। I am free now, अभी मैं फ्री हूँ, अभी मैं खाली हूँ। अलहिन अना फादी, अलहिन अना फादी। अगर आप काम कर रहे हैं तो आप बोल सकते हैं अलहिन अना मशगूल, अलहिन अना मशगूल, मैं अभी बिज़ी हूँ। या आप सो रहे हैं, जो भी सिचुएशन है आप अलहिन अना के बाद लगा सकते हैं।
अब क्या हुआ? शुनु फ़ी अलहीन, शुनु फ़ी अलहीन। व्हाट्स नाउ, अब क्या हुआ या व्हाट हैपन भी बोल सकते हैं। अब क्या हुआ? शुनु फ़ी अलहीन, शुनु फ़ी अलहीन, या बोल सकते हैं एश फ़ी अलहीन, एश फ़ी अलहीन। शुनु कुवैत कंट्री में ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है वाट के लिए, क्या के लिए। एश सऊदी अरब में, सऊदी अरब में तो काफ़ी वाक्य इस्तेमाल किए जाते हैं वाट के लिए। एश, वेश, शुनु, मादा, बहुत सारे वाक्य इस्तेमाल किए जाते हैं क्योंकि सऊदी अरब बहुत बड़ा है, वहाँ पर काफ़ी सिटी हैं। तो मैंने देखा है काफ़ी काफ़ी सिटी में डिफरेंट डिफरेंट शब्द इस्तेमाल किए जाते हैं। शुनुफ़ी अलहीन, एशफ़ी अलहीन, ये दो फेमस हैं वाट के लिए शब्द जो ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं। शुनुफ़ी अलहीन, एशफ़ी अलहीन। क्या हुआ? शुनुफ़ी अलहीन, शुनुफ़ी अलहीन। व्हाट्स नाउ? शुनुफ़ी अलहीन, क्या हुआ? अव्वरिक अलहीन, अव्वरिक अलहीन, मैं अभी आपको दिखाता हूँ। I will show you now. अव्वरिक अलहीन, ये आप दो तीन जगह यूज़ कर सकते हैं। गुस्से में भी यूज़ कर सकते हैं आप। किसी का बोल रहे हैं, गर्मा गर्मी हो गई, आप बोल रहे हैं मैं अभी तुम्हें दिखाता हूँ। अव्वरिक अलहीन, या आप सॉफ्ट वे में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं अभी आपको रूम दिखाता हूँ, मैं अभी आपको घर दिखाता हूँ, मैं अभी आपको डॉक्यूमेंट्स दिखाता हूँ। इस जगह भी यूज़ कर सकते हैं इसको आप। अव्वरिक अलहीन, मैं अभी आपको दिखाता हूँ। डोंट बी अफ्रेड नाउ, अब डरो मत, अब डरो मत। ला तखौफ अलहिन, ला तखौफ अलहिन, ला तखौफ अलहिन, अब डरो मत। ला तखौफ अलहिन, अब डरो मत। अभी कितना बजा है? व्हाट टाइम इज़ नाउ, अरबी का ये वाक्य इस्तेमाल कर सकते हैं आप। केम अलसा अलहीन, केम अलसा अलहीन, केम अलसा अलहीन, अभी कितना बजा है या अभी क्या वक्त हुआ है। व्हाट टाइम इज़ इट, जिसे हम शॉर्ट में पूछते हैं। व्हाट टाइम नाउ. केम अलसा, केम अलसा अलहीन, अभी क्या बजा है, अभी कितना टाइम हुआ है। तो आप बता सकते हैं, अगर चार बजे हैं आप बोल सकते हैं सा अरबा, पाँच बजे हैं आप बोल सकते हैं सा खमसा, सा सित्ता, इस तरीके से आप बना सकते हैं। अगर आपको अरबी में टाइम बताना नहीं आता है, आपको नहीं पता है कि अरबी में टाइम किस तरीके से बताया जाता है, तो इस वीडियो को आप देख सकते हैं जो आपको ऊपर दिख रहा है आई बटन पे मिल जाएगी और वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी आपको ये वीडियो मिल जाएगी जिसमें बताया है कि अरबी में टाइम किस तरीके से बताया जाता है। बहुत ही आसान तरीके से इस वीडियो में सिखाया गया है कि अरबी में आप टाइम किस तरीके से बता सकते हैं। अभी कितना बजा है या अभी क्या टाइम हुआ है। केम अलसा अलहीन, केम अलसा अलहीन। केम का मतलब होता है कितना, अलसा सा का मतलब होता है टाइम, घड़ी भी बोलते हैं सा को। अलहिन का मतलब होता है नाव। इस वीडियो में हम अलहिन शब्द का इस्तेमाल करना सीख रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं हम वाक्यों में अलहिन को, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं अभी या अब, अभी या अब बोलते हैं, इंग्लिश में बोलते हैं नाव। इस शब्द को हम किस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, इस वीडियो में हम वही सिखा रहे हैं। अभी कितना बजा है, केम अलसा अलहिन, केम अलसा अलहिन। फ़ी इंदक अलवक्त अलहिन, फ़ी इंदक अलवक्त अलहिन, या आप अलवक्त से पहले अलहिन लगा सकते हैं। फ़ी इंदक अलहिन अलवक्त, क्या आपके पास अभी समय है? Do you have time now, do you have time now. फ़ी इंदक अलहिन अलवक्त, इंदक का मतलब होता है आपके पास, आपके पास। फ़ी इंदक अलवक्त अलहिन, क्या आपके पास टाइम है? फ़ी इंदिक अलहिन, अलहिन अलवक्त या अलवक्त अलहिन। जैसे मैं शुरू से आपको बताता आ रहा हूँ कि आप शब्दों को आगे पीछे कर सकते हैं। फ़ी इंदक अलवक्त अलहिन, क्या आपके पास अभी समय है? Do you have time now, किसी से पूछ रहे हैं आप, तो सामने वाला हो सकता है आपको जवाब दे दे ला अलहिन माफ़ी वक्त, ला अलहिन माफ़ी वक्त, I don't have time right now. ला अलहिन माफ़ी वक्त, ला अलहिन माफ़ी वक्त, माफ़ी की जगह आप बोल सकते हैं। तो इस तरीके से अरबी के अलहिन शब्द का इस्तेमाल करके आप बोलने वाली अरबी के बहुत सारे सेंटेंस बना सकते हैं। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं, इस चैनल पर अरबी की बहुत सारी ऐसी वीडियो मौजूद हैं जिनको देखकर आप अपनी अरबी इम्प्रूव कर सकते हैं, अपनी अरबी और बेहतर बना सकते हैं। तो उन वीडियो को भी ज़रूर चेकआउट कीजिए जो आपको इस वीडियो के अंत में मिल जाएंगी। वीडियो की डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक कीजिए, जहां पर आपको पीडीएफ फाइल भी मिलेगी। अब मैं मिलूंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मा सलामा, अल्लाह हाफिज़।